आज जो हम बात करेंगे वो दो वर्ब्स है, स्टेलन और लेगन। इसका ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया है, ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। डिटेल वीडियो मैंने बनाया है एक्शन के साथ। तो आज मैं थोड़ा सा आपको राइटिंग में दिखाऊंगा, कुछ रूल्स के साथ आपको बताऊंगा दोनों वर्ब में क्या डिफरेंस होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हम डेफिनेशन देखते हैं। तो स्टेलन और लेगन दोनों ही Accusative verbs होती हैं, ये आपको ध्यान रखना है। सेकंड पॉइंट है, स्टेलन को हम यूज़ करते हैं फॉर स्टैंडिंग पोजीशन, जैसे वर्टिकल कोई पोजीशन में अगर कोई ऑब्जेक्ट हम रखते हैं तो हम उसके लिए स्टेलन यूज़ करेंगे। आप वीडियो ज़रूर देखना, एंड वीडियो में भी आपको मिलेगा, तो उस वीडियो से आपको हेल्प मिलेगी किस तरह से स्टेलन को यूज़ करते हैं हम। और लेगन हम यूज़ करते हैं लाइंग पोजीशन के लिए, हॉरिजॉन्टल हम बोल सकते हैं कि कोई पोजीशन हम अगर हम लाइंग लेटा के रखते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को, तो हम उसमें वहाँ पे वर्ब यूज़ करेंगे लेगन। इसकी कॉन्जुगेशन देखते हैं हम कैसे होती है। इश के साथ स्टेले, दो stellst, er sie es stellt, wir और जी के साथ स्टेलन और ईयर स्टेल्ट। इसका सबका मतलब होता है टू पुट और to keep, but standing position में, स्टैंडिंग पोजीशन में रखना किसी ऑब्जेक्ट को, तो हम स्टेलन यूज़ करेंगे। नेक्स्ट जो वर्ब है, अब देखते हैं हम एक सेंटेंस, इस स्टेले दास बुक, I put the book. तो ये Accusative verb है। देखिए ये टेबल पे हम बुक को रख रहे हैं इस तरह से, I put the book. तो बुक को हम दोनों तरीके से रख सकते हैं, स्टैंडिंग और लाइंग। तो इसलिए यहाँ पे, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इस बुक के लिए हम अगर हम वर्ब यूज़ करेंगे तो स्टेलन और लेगन दोनों ही वर्ब्स बुक के लिए यूज़ की जा सकती है। लेगन की कॉन्जुगेशन देखते हैं हम पहले। अब एक सेंटेंस, इश लेगर डी शू उंटर डेम बेड, मैंने शूज़ को बेड के अंडर, बेड के बिलो रखा। ये पोजीशन देख रहे हो आप, तो हमने किस पोजीशन में रखा शूज़ को, लेगन लाइंग पोजीशन में रखा है, इसलिए हमने यहाँ पे लीगन वर्ब को यूज़ किया है। यहाँ पे स्टेलन नहीं हो सकता क्योंकि बुक्स को हम हमेशा इस तरह से ही रखते हैं और शूज़ को हम इस तरह से रखते हैं। तो आप देख रहे हो शूज़ को हम किस पोजीशन में रख रहे हैं, नॉर्मली इसी पोजीशन में शूज़ को रखा जाता है, तो इसलिए हमने यहाँ पे लेगन यूज़ किया है। तो आपको एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझ आ गया होगा लेगन और स्टेलन वर्ब कैसे यूज़ करनी है। दोनों ही Accusative होती है और दोनों को ही सेंटेंस सेम स्ट्रक्चर से यूज़ करते हैं, बट कॉन्जुगेशन आपको लर्न करनी है और इस तरह आप सेंटेंस फ्रेम कर सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। और जो वीडियोस आप देख रहे हो एंड स्क्रीन पे, इनको क्लिक करेंगे तो आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा। मैंने कुछ एक्शंस की हेल्प से बताया हुआ है अपने लास्ट वीडियो में कि कैसे इनको यूज़ करना है, तो उससे आपका एक्सप्लेनेशन और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। Till then bye bye, take care.